इस वीडियो में हम आपको बताएंगे class 9th का bharti bhawan का physics, ठीक है। bharti bhawan का physics का ये जो पहला चैप्टर है विज्ञान और मापन, ये पूरा चैप्टर हमने आपको समझाया है इसके part 1 में, और इस वीडियो में हम इसका प्रश्न उत्तर जानेंगे, ठीक है। ये इसका अति लघु और ये लघु, ठीक है। आ, ये जो आपका रिक्त स्थान है इसका आंसर इसी में दिया हुआ है, इसीलिए हम इसको नहीं बताएंगे। तो अति लघु में पहला क्वेश्चन है विज्ञान क्या है, तो चलिए हम लोग जानते हैं विज्ञान क्या है। प्राकृतिक घटनाओं का अध्ययन करना तथा उसमें आपस में संबंध ज्ञात करना ही विज्ञान कहलाता है। विज्ञान किसको कहेंगे? जो प्राकृतिक घटनाएं होती है उसका अध्ययन करना तथा उसमें आपस में संबंध ज्ञात करना ही विज्ञान कहलाता है। आप कह सकते हो विशेष ज्ञान को विज्ञान कहते हैं, ऐसे भी कह सकते हो, ठीक है। चलिए आपका अगला प्रश्न है भौतिक राशियां कितने प्रकार की होती है, उनके नाम लिखें। तो उत्तर होगा भौतिक राशियां दो प्रकार की होती है, एक आधारी राशियां, दूसरा व्युत्पन्न राशियां, ठीक है। भौतिक राशियां दो प्रकार की, आधारी राशियां, व्युत्पन्न राशियां, ठीक है। अगला प्रश्न है आधारी राशि किसे कहते हैं? उत्तर होगा वे राशियां जो स्वतंत्र मानी जाती है उसे आधारी राशियां कहते हैं, जैसे लंबाई, द्रव्यमान, समय इत्यादि, ठीक है। आधारी राशियों की संख्या कुल सात है, कुल सात आधारी राशियां होती है। आप चैप्टर जरूर देखिएगा। अगला आपका है व्युत्पन्न राशियां। तो वे राशियां जो आधारी राशियों के पदों में व्यक्त की जाती है, जैसे क्षेत्रफल, आयतन, बल, कार्य, ऊर्जा इत्यादि, ये सभी व्युत्पन्न राशियां हैं, या जो किसी दूसरे राशि से उत्पन्न हुआ हो, ठीक है। अगला आपका आ गया आधारी मात्रक किसे कहते हैं? तो वह मात्रक जो किसी अन्य मात्रक पर निर्भर नहीं करता उसे आधारी मात्रक कहते हैं, उसे आधारी मात्रक कहते हैं, ठीक है। अगला है मात्रकों की पद्धति से क्या तात्पर्य है? तो इसका उत्तर आप लिखिएगा सभी प्रकार की राशियों के लिए मात्रकों के पूरे समूह को मात्रकों की पद्धति कहते हैं। सात नंबर का आपका है रेडियन और स्टेरेडियन किनके मात्रक हैं? उत्तर होगा समतल कोण का मात्रक रेडियन तथा घन कोण का मात्रक स्टेरेडियन है, ठीक है। आ-, आठवां आपका प्रश्न है एक नैनोमीटर कितने मीटर के बराबर होता है? उत्तर होगा एक नैनोमीटर एक मीटर का एक अरबवां हिस्सा होता है, एक मीटर का एक अरबवां हिस्सा होता है, और यह दस का पावर माइनस नौ मीटर के बराबर होता है, दस का पावर माइनस नौ मीटर का के बराबर होता है। अगला है प्रकाश वर्ष क्या है? तो एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी को प्रकाश वर्ष कहते हैं, ठीक है। तो आपका ये जो चैप्टर है खत्म हो गया, इसमें अति लघु सारा हमने प्रश्न उत्तर किया। आप अगर आप सब्सक्राइब कर लीजिए अगर class 9th में है, क्योंकि अगले वीडियो में हम आपका ये चैप्टर जो है गति शुरू करेंगे। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।